मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ये indian history का तीसवां पार्ट है और मौर्य काल से संबंधित बहुत सारे तथ्यों को हम लोग ले रहे हैं। कोई बात नहीं, और छोटी छोटी बातों को तो चलिए और कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को लेते हैं। मौर्यकालीन प्रांत कितने थे? सात या पांच? और बताइए इनमें से कौन मौर्यकालीन प्रांत नहीं है? मैं ऑप्शन देता हूं आपको, दो ऑप्शन में से आपको चुनना है। उत्तरापथ, दक्षिणापथ, प्राची या पूर्वी प्रांत, अवंती एवं मालवा, या उत्तरापथ, दक्षिणापथ, प्राची, अवंती, राष्ट्र की कलिंग एवं कलिंग। तो इन दोनों में से एक उत्तर आप का जरूर चयन करें। और बताइए कि अशोक द्वारा धर्म प्रचार भेजा गया, महेंद्र को कहां भेजा गया था? महाराष्ट्र में या श्रीलंका में? और अशोक द्वारा कश्मीर और गंधार में धर्म प्रचारक के रूप में किसे भेजा गया था? मज्झिम को या मज्झंतिक को? और अशोक द्वारा महाराष्ट्र में धर्म प्रचारक भेजा गया, उसका नाम क्या है? महादेव या महाधर्म रक्षित? और शहबाज गढ़ी का जो शिलालेख है ये किस जिले से प्राप्त हुआ है? हजारा जिले से या पेशावर जिले से? और मानसेहरा का शिलालेख कहां से प्राप्त हुआ है? हजारा जिले से या पेशावर जिले से? कालसी का शिलालेख कहां प्राप्त हुआ है? पटना जिले से या देहरादून जिले से? गिरनार का शिलालेख कहां प्राप्त हुआ है? बंबई राज्य के थाना जिले में या काठियावाड़ जिले में जूनागढ़ के समीप? सोपारा में दो शिलालेख कहां प्राप्त हुए हैं? ये कौन जगह, उड़ीसा राज्य में या बंबई राज्य के थाना जिले में? धौली और जौगर ये कहाँ है? बंबई राज्य में या उड़ीसा राज्य में?
येर्रेगुड़ी का शिलालेख जो अशोक का मिला वो कहाँ मिला? उड़ीसा है या आंध्र प्रदेश के कुर्नूल जिले में? तो ये सब भी अति महत्वपूर्ण तथ्य हैं, इन पर आप जरूर ध्यान देंगे। और दिव्यावदान, दिव्यावदान जो किस तरह का साहित्यिक स्रोत है, बौद्ध या जैन? दीपवंश महावंश ये किस तरह का अशोककालीन ऐतिहासिक स्रोत है, जैन या बौद्ध? महाबोधि वंश और दिव्यावदान किस तरह का साहित्यिक स्रोत है अशोककालीन, जैन या बौद्ध? और आर्य मंजूश्री मूल कल्प तथा अशोकवादान माला ये किस तरह का साहित्यिक स्रोत है, जैन या बौद्ध? और राजतरंगिनी किस तरह का साहित्यिक स्रोत है, विदेशी या लौकिक? और कुछ एक दो पॉइंट और देखता हूं, बहुत ही महत्वपूर्ण है कि मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था, बिंदुसार या बृहद्रथ? और बृहद्रथ की हत्या किस वंश के व्यक्ति ने की, कर्ण या पुष्यमित्र शुंग? अशोक के अभिलेखों को सब की सब की साम्यता किस ईरानी शासक से मिलती है, डेरियस द्वितीय या डेरियस प्रथम? तो ये रहा कुल मिलाकर के आपका तीसरा पार्ट। एक और पार्ट बनेगा और फिर उसके बाद बीच में भी हम लोग इसमें शामिल कर सकते हैं अगर महत्वपूर्ण प्रश्न आ जाते हैं। और भी कई किताबों से मिल करके, कई पाँच सात पुस्तकों से मिल करके ये काम कर रहा हूँ। तो चलिए, thank you very much.